Hi guys, welcome back to my channel. तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है कि भाई हमारी F&O की सीरीज स्टार्ट हो गई है और कल मैंने आपको सिखाया था Call Option क्या होता है और आज मैं आपको सिखाऊंगा पुट ऑप्शन, बिल्कुल स्टार्टिंग से सिखाऊंगा, बिल्कुल बिगिनर लेवल से सिखाऊंगा। उससे पहले रिकैप देख लेते हैं, जो कल हमने वीडियो में सीखा था कॉल के बारे में, उसका एक बार रिकैप ले लेते हैं। तो कल हमने सीखा था कि कॉल का एक बायर होता है और एक सेलर होता है। कॉल का जो बायर होता है वो बुलिश होता है, उसका जो प्रॉफिट है वो अनलिमिटेड होता है और उसका जो लॉस है वो लिमिटेड होता है। और लॉस लिमिटेड कितना होता है? जितना उसने प्रीमियम पे किया होता है उतना ही मैक्सिमम लॉस हो सकता है उसका, लेकिन प्रॉफिट अनलिमिटेड होता है। कॉल सेलर क्या होता है भाई? कॉल सेलर बियरिश होता है, उसको लगता है मार्केट गिरेगी, उसका जो लॉस है वो अनलिमिटेड होता है, लेकिन उसका जो प्रॉफिट है वो लिमिटेड होता है। इसका प्रॉफिट लिमिटेड कितना होता है? इसका भी प्रॉफिट उतना ही लिमिटेड होता है जितना इसका लॉस लिमिटेड होता है। इसका प्रॉफिट और इसका लॉस भाई लिमिटेड होता है और कितना होता है? वो होता है प्रीमियम के बराबर। इसका मैक्सिमम लॉस प्रीमियम जितना हो सकता है, इसका मैक्सिमम प्रॉफिट प्रीमियम जितना हो सकता है। तो ये भाई हमारा रिकैप हो गया कॉल के बारे में जो कल हमने वीडियो में सीखा था। तो अगर आप में से किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप पहले उस वीडियो को देख लेना, उसके बाद आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आएगी। और दोस्तों कल की वीडियो में थोड़ा सा किसी को क्लैरिफिकेशन चाहिए था, कुछ डाउट्स आ रहे थे कमेंट्स में, मैंने देखा था, तो मैं उसको एक बार क्लैरिफाई कर देता हूं। आप लोग कह रहे थे कि सर आपने एंड में तो 75 से मल्टीप्लाई किया था उसको 900 को लॉस निकालने के लिए, लेकिन बाकियों में मल्टीप्लाई नहीं किया। दोस्तों मैंने आपको एग्जाम्पल के तौर पर वो आपको एक निफ्टी पे करके दिखाया था, लेकिन आपको सारे प्रॉफिट और लॉस में 75 से तो मल्टीप्लाई करना ही है। भाई 75 क्या है? 75 है लॉट साइज निफ्टी का। जैसे हमें इक्विटी में किसी भी स्टॉक का एटलीस्ट एक शेयर लेना पड़ता है, वैसे ही भाई F&O में आपको मिनिमम एक लॉट लेना पड़ता है। जैसे वहां पे मिनिमम एक शेयर लेना पड़ता है, यहाँ पे आपको मिनिमम एक लॉट लेना पड़ता है। और भाई हर स्टॉक का, हर इंडेक्स का अपना अपना अलग अलग लॉट साइज होता है। निफ्टी का लॉट साइज है 75, तो आपको वहां सारे प्रॉफिट एंड लॉस में 75 से मल्टीप्लाई करना है। और दोस्तों इस वीडियो में भी जो हम प्रॉफिट और लॉस कैलकुलेट करेंगे वो पर निफ्टी कैलकुलेट करेंगे, एक निफ्टी के लिए कैलकुलेट करेंगे, लेकिन आप अपने स्तर पर उसको 75 से मल्टीप्लाई करके अपना प्रॉफिट एंड लॉस निकाल सकते हैं। मैं आपको ईजी करने के लिए सिर्फ एक के लिए बताऊंगा, आप उसको सब जगह 75 से मल्टीप्लाई कर लेना, ठीक है भाई। तो ये तो हो गया क्लैरिफिकेशन कल की वीडियो के लिए और आज की वीडियो के लिए भी। अब आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में जानेंगे हम पुट ऑप्शन के बारे में। अगर दोस्तों आपने कल वीडियो देखी थी Call Option की और अगर वो आपको समझ आ गई थी तो आपको पुट ऑप्शन बहुत अच्छे से समझ आ जाएगा, क्योंकि पुट ऑप्शन बिल्कुल ही उल्टा होता है Call Option का और कोई ज्यादा फर्क नहीं होता। जैसे कि भाई कॉल बायर उसमें बुलिश होता था, यहाँ पे पुट बायर बियरिश होता है। और वहां पे भाई कॉल सेलर कैसा होता था? कॉल सेलर बियरिश होता था, लेकिन पुट सेलर जो होता है वो बुलिश होता है। तो बिल्कुल उल्टा है कॉल से। और बाकी चीजें तो सेम है, जो भी ऑप्शन को खरीदता है उसका अनलिमिटेड प्रॉफिट होता है और लॉस लिमिटेड होता है। जो ऑप्शन को सेल करता है वो भाई अनलिमिटेड लॉस झेलता है और उसका प्रॉफिट लिमिटेड होता है। तो वैसा ही पुट के लिए होगा, पुट बायर का अनलिमिटेड प्रॉफिट होगा, लॉस लिमिटेड होगा, पुट सेलर का अनलिमिटेड लॉस होगा और प्रॉफिट लिमिटेड होगा।
और ये जो लॉस है और ये जो प्रॉफिट है, इनकी मैक्सिमम वैल्यू कितनी होगी भाई? इसकी कितनी लिमिट है? इसकी लिमिट है जो आपको भाई प्रीमियम दिया है, तो जो इसने प्रीमियम दिया है वो इसका लॉस हो गया मैक्सिमम, और जो इसको प्रीमियम मिला है वो इसका मैक्सिमम प्रॉफिट हो गया। और क्या फर्क है कॉल और पुट ऑप्शन में भाई? Call Option को हम बोलते हैं राइट टू बाय और पुट ऑप्शन को बोलते हैं राइट टू सेल। अब हम इसको एग्जांपल से समझेंगे तभी हमें अच्छे से समझ आएगा कि पुट ऑप्शन होता क्या है। तो सबसे पहले तो दोस्तों अगर आपको पुट ऑप्शन लेना है तो आपको क्या करना है उसके लिए भाई आपको यहाँ पे डालना है निफ्टी और उसके आगे आपको डालना है स्ट्राइक प्राइस, जिस भी स्ट्राइक प्राइस का आपको पुट ऑप्शन चाहिए। मान लेते हैं 9000 का चाहिए तो आपने निफ्टी 9000 डाला और भाई यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन दिख जाएंगे। ये आप देखेंगे यहाँ पे क्या लिखा है, एनएसई 28 मई 2020 9000 सीई। इसका मतलब ये 9000 के स्ट्राइक प्राइस की कॉल है जिसकी एक्सपायरी है 28 मई। लेकिन हमें तो पुट चाहिए, तो पुट के लिए क्या चाहिए भाई? हमें पुट के लिए ये चाहिए। इसमें क्या क्या लिखा है भाई? इसमें लिखा है कि 28 मई जो है वो तो है इसकी एक्सपायरी, और जो भाई स्ट्राइक प्राइस है वो हमने ऑलरेडी यहाँ पे बता दिया है नाइन थाउजेंड, नाइन थाउजेंड हो गया इसका स्ट्राइक प्राइस। और भाई ये जो पीई लिखा है इसका मतलब है पुट, तो ये भाई पुट हो गई 9000 की जिसकी एक्सपायरी डेट है 28 मई। ऐसे करके आपको पुट ऑप्शन और Call Option ऐसे मिल जाएंगे जब आप अपने ब्रोकर ऐप पे सर्च करेंगे। अब एग्जाम्पल की मदद से समझते हैं कि पुट ऑप्शन में एग्जैक्टली होता क्या है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में एग्जांपल दिया था, सेम एग्जांपल लेंगे कि एक बंदा बैठा है ए और भाई एक बंदा है बी, ये दोनों भाई चाय पी रहे हैं और चाय पे ये बात कर रहे हैं मार्केट की। और ए कह रहा है भाई मुझे तो लगता है मार्केट अगले हफ्ते की एक्सपायरी तक 9000 से नीचे जाएगी, और बी बोल रहा है कि नहीं भाई मुझे तो लगता है मार्केट अब ऊपर जाएगी, अब भाई कोरोना की वैक्सीन आने वाली है। और भाई इन दोनों में इस बात पे झड़प हो जाती है। तो बी बोलता है ए से कि अच्छा ए तुझे इतना ही भरोसा है निफ्टी 9000 से नीचे जाएगी, तो ऐसा कर मैं तुझे एक फैसिलिटी देता हूं कि अगर निफ्टी 9000 से नीचे गई तो जितनी भी निफ्टी नीचे जाएगी भाई उतना डिफरेंस मैं तुझे दूंगा। कि मान लेते हैं अगर 8000 चली गई निफ्टी तो भाई ये जो डिफरेंस है 1000 रुपए का मैं तुझे पे करूंगा। बी ने ए से बोला कि अगर तेरी प्रिडिक्शन सही हो गई तो जितना नीचे होगा 9000 से मैं उतना प्राइस तेरे को दे दूंगा। लेकिन दूसरी साइड क्या होगा दोस्तों, अगर मार्केट 9000 से ऊपर रही तो क्या होगा भाई? तो बी ने कहा भाई कि अगर मार्केट 9000 से ऊपर रही तो तुझे कुछ नहीं देना पड़ेगा और 9000 से नीचे जितना जाएगी वो मैं तुझे दे दूंगा। लेकिन भाई इसके लिए तुझे एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ेगा जिसकी फीस तुझे देनी पड़ेगी, क्योंकि भाई इतनी बढ़िया सुविधा मिल रही है तुझे कि भाई जितना भी नीचे जाता जाएगा, मान लीजिए 6000 चला गया तो ये जो 3000 का डिफरेंस है ये भी मैं तुझे पे करूंगा, तो तुझे इतनी अच्छी सुविधा के लिए एक कॉन्ट्रैक्ट साइन करना पड़ेगा जिसकी तुझे थोड़ी सी फीस देनी पड़ेगी। तो भाई ये जो फीस है इन दोनों के बीच में कॉन्ट्रैक्ट वाली जो फीस होगी, मान लेते हैं 100 रुपए फीस है, यही भाई हो जाएगा प्रीमियम इस पुट का, इस पुट का ये 100 रुपए प्रीमियम हो जाएगा। ए यहाँ पे क्या हो जाएगा, ए यहाँ पे पुट का बायर हो जाएगा, पुट का बायर हो जाएगा क्योंकि भाई पुट का बायर होता है ना बियरिश, पुट का बायर बियरिश होता है और ए कह रहा है कि 9000 से नीचे जाएगी मार्केट, तो ये इस पुट को खरीदेगा इसको 100 रुपए देके, बी को 100 रुपए देके इस पुट को खरीद लेगा और बी इसमें हो जाएगा पुट का सेलर। इसने पुट को सेल किया है और ए ने पुट को बाय किया है, तो बी को ये 100 रुपए मिल जाएंगे और ए ने ये 100 रुपए बी को दे दिए हैं।
ठीक है भाई, अब देखते हैं कि अलग अलग सिनेरियोज में होगा क्या। तो अगर भाई मार्केट मान लेते हैं एक्सपायरी डेट वाले दिन 8000 चली गई और भाई ए ने बोला था कि मार्केट 9000 से नीचे रहेगी, इसका मतलब ए की बात सही हो गई, तो ये जो 1000 का डिफरेंस है इन दोनों के बीच में, ये बी को देना पड़ेगा ए को। तो बी ए को हजार रुपए देगा, लेकिन भाई उसका टोटल नुकसान कितना हुआ, उसने हजार रुपए तो ए को दिए, लेकिन सौ रुपए उसको रजिस्ट्रेशन फीस मिल गई थी ना, कॉन्ट्रैक्ट फीस मिल गई थी, तो उसका नेट जो लॉस हुआ वो नौ सौ रुपए का लॉस हुआ। बी का लॉस नौ सौ रुपए का हुआ और जो लॉस हुआ बी का वो ए का प्रॉफिट हो गया, क्योंकि भाई ए को अब हजार रुपए मिले हैं लेकिन उसने रजिस्ट्रेशन के टाइम पे सौ रुपए का प्रीमियम दिया था, तो ए का नौ सौ रुपए का प्रॉफिट हो गया। तो अब ऐसे ही अलग अलग सिनेरियोज के और एग्जांपल्स लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे एक एग्जांपल देखते हैं जिसमें मैंने आपके लिए अलग अलग सिचुएशंस क्रिएट करी हैं। इस कॉन्ट्रैक्ट के बारे में जान लेते हैं पहले। कॉन्ट्रैक्ट क्या है भाई, निफ्टी का कॉन्ट्रैक्ट है, नाइन थाउजेंड का स्ट्राइक प्राइस है, पीई मतलब है पुट, इसका मतलब ये पुट ऑप्शन है, ऑर्डर है बाय, इसका मतलब आप पुट को बाय कर रहे हो और भाई ऑप्शन बायर को एक प्रीमियम देना पड़ता है। तो आप पुट को बाय कर रहे हो सौ रुपए में, सौ रुपए का प्रीमियम देके आप भाई बाय कर रहे हो। तो आप क्या कहना चाह रहे हो भाई, आप इस ऑप्शन को, आप इस पुट को बाय करके कहना चाह रहे हो कि भाई एक्सपायरी वाले दिन मार्केट नौ हजार से नीचे रहनी चाहिए। ये आपकी प्रिडिक्शन है, ये आपका मानना है, ये आपका रिसर्च है, या जो भी कह लीजिए, आपका मानना है कि भाई मार्केट 9000 से नीचे रहेगी। अब भाई देखते हैं कि अगर निफ्टी एक्सपायरी पे 9200 हो जाता है तो भाई आपकी प्रिडिक्शन तो गलत हो गई। आपने तो कहा था कि मैं तो कह रहा हूं 9000 से नीचे होगी निफ्टी, लेकिन ये तो 9200 है, तो आपकी प्रिडिक्शन गलत हो गई। इसका मतलब भाई क्या होगा, आपका भाई जो प्रीमियम था वो चला जाएगा और आपको एक्स्ट्रा कुछ नहीं देना पड़ेगा, क्योंकि बी ने बोला था ना अगर 9000 से नीचे रहेगी मार्केट तो जितना भी डिफरेंस होगा वो मैं तुझे दूंगा, 9000 से ऊपर रहेगी तो तुझे कुछ नहीं देना पड़ेगा। लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट साइन करते वक्त ये जो सौ रुपए दिए थे आपने, यही आपका लॉस हो जाएगा और भाई ऑप्शन बायर का मैक्सिमम लॉस ही होता है प्रीमियम के बराबर। तो अगर निफ्टी 9200 रहेगा तो आपका लॉस होगा सौ रुपए का। अब भाई अगला सिनेरियो देखते हैं। अगला सिनेरियो है कि भाई निफ्टी 9000 रहती है एक्सपायरी वाले दिन और आपने सौ रुपए का प्रीमियम ऑलरेडी पे कर दिया था, तो आपको अब पैसे कितने मिलेंगे भाई, आपको पैसे बी कितने देता है, जो एक्सपायरी वाले दिन मार्केट प्राइस है और जो स्ट्राइक प्राइस था उसका डिफरेंस देता है ना वो आपको, बी आपको उसका डिफरेंस देता है। तो यहाँ पे डिफरेंस कितना है, जीरो। इसका मतलब भाई जो सेलर था वो आपको जीरो रुपए देगा, लेकिन आपने ऑलरेडी प्रीमियम के लिए तो सौ रुपए दे दिए थे, तो भाई यहाँ पे आपका सौ रुपए का लॉस हो जाएगा। इसका मतलब अगर निफ्टी नौ हजार भी रहती है तो आपको सौ रुपए का लॉस होगा। अब अगला सिनेरियो देखते हैं भाई, अगर निफ्टी 8900 पहुंच जाती है तो क्या होगा, 8900 पहुंच गई और भाई आपकी प्रिडिक्शन यहाँ पे सही हो गई, क्योंकि आपने कहा था कि 9000 से नीचे रहेगी मार्केट और मार्केट 9000 से नीचे है, तो भाई अब जो डिफरेंस है 9000 और 8900 का, ये आपको मिलेगा, ये बी आपको देगा या फिर जिसने भी आपको पुट सेल करी थी वो आपको देगा। तो भाई यहां से आपको सौ रुपए मिलेंगे, लेकिन दोस्तों सौ रुपए तो आपने प्रीमियम ऑलरेडी दे रखा था, तो आपका नेट भाई प्रॉफिट कितना हो गया, आपका प्रॉफिट एंड लॉस जीरो हो गया, क्योंकि भाई आपने ऑलरेडी सौ रुपए का प्रीमियम तो दे दिया था।
अब दोस्तों लास्ट सिनेरियो लेते हैं कि भाई मार्केट अगर 8500 पहुंच जाएगी तब क्या होगा। अगर मार्केट 8500 पहुंच जाएगी तो भाई ये जो पाँच सौ रुपये का डिफरेंस है 9000 और 8500 के बीच में जो पाँच सौ रुपये का डिफरेंस है, ये भाई आपको देगा सेलर, आपको ये पाँच सौ रुपये मिलेंगे तो आपका नेट प्रॉफिट एंड लॉस कितना हो जाएगा दोस्तों? भाई आपका नेट प्रॉफिट एंड लॉस होगा चार सौ रुपये। भाई चार सौ क्यों होगा? भाई चार सौ इसलिए होगा कि यहां से तो आपको पांच सौ रुपये मिल रहे हैं, ये तो आपको पांच सौ रुपये दे रहा है, लेकिन आपने ऑलरेडी सौ रुपये का प्रीमियम भी तो दिया था, तो आपको वो भी तो रिकवर करना है, इसीलिए भाई आपका नेट प्रॉफिट हो जाएगा five hundred minus hundred और इक्वल्स टू फोर हंड्रेड। ये आपका नेट प्रॉफिट हो जाएगा अगर मार्केट जाती है एट्टी फाइव हंड्रेड पे। और भाई मार्केट इससे नीचे जाती जाएगी तो आपको फायदा होता जाएगा। अगर भाई मार्केट पहुंच जाती है सपोज सात हज़ार रुपये, तो भाई आपको ये जो डिफरेंस है नौ हज़ार और सात हज़ार के बीच का, ये जो दो हज़ार रुपये हैं ये मिलेंगे, लेकिन आपने सौ रुपये का प्रीमियम दिया था तो आपका नेट प्रॉफिट हो जाएगा नाइनटीन हंड्रेड अगर मार्केट सात हज़ार जाती है तो। तो ऐसे करके भाई पुट बायर का अनलिमिटेड प्रॉफिट है और लॉस उसका लिमिटेड है, लॉस हर केस में उसको सौ रुपये या उससे कम ही होगा। अब दोस्तों इसकी सेल साइड देखते हैं कि अगर आप पुट को सेल करते हैं तो क्या होगा। तो जो पुट को सेल करता है वो कैसा होता है, वो बुलिश होता है भाई। जैसा कि अभी हमने जाना था कि पुट का जो बायर है वो बेयरिश होता है और पुट का जो सेलर है वो बुलिश होता है। तो अगर यहाँ पे आप पुट को सेल करेंगे तो आप होंगे बुलिश। अब भाई कॉन्ट्रैक्ट क्या है, कॉन्ट्रैक्ट है नाइन थाउजेंड के स्ट्राइक प्राइस का और ऑप्शन है पुट। ऑर्डर आप सेल लगा रहे हैं, इसका मतलब आप पुट बेच रहे हैं जिसका प्रीमियम है सौ रुपए। तो आप भाई नाइन थाउजेंड की पुट बेच रहे हैं और उसका जो ये सौ रुपए प्रीमियम है ये आपका पुट बेचते ही जेब में आ जाएगा। अब भाई आप एक्सपायरी का वेट करोगे और उस दिन देखोगे कि मार्केट कहां पे है। तो अलग अलग सिनेरियोज ले लेते हैं। जो भाई बाय के केस में सिनेरियोज लिए थे सेम सिनेरियोज यहाँ पे लेंगे हम। तो भाई इस कॉन्ट्रैक्ट में आपने कहा था कि भाई मैं पुट बेच रहा हूं नौ हजार की, इसका मतलब मुझे लगता है कि मार्केट नौ हजार से ऊपर ऊपर रहनी चाहिए और भाई जो सौ रुपए का प्रीमियम मिला था वो आपने जेब में रख लिया। अब मार्केट हो गई नाइनटी टू हंड्रेड, तो भाई आपकी प्रिडिक्शन तो सही हो गई, आपकी प्रिडिक्शन सही हो गई। तो भाई जो प्रीमियम आपको मिला था वो आपने रख लिया जेब में और भाई यहाँ पे आपको और कुछ नहीं मिलेगा, जो प्रीमियम मिलता है बस वही मिलता है ऑप्शन सेलर को। लेकिन भाई अगर मार्केट नौ हजार रही तो भाई आपने कहा था कि मार्केट नौ हजार से ऊपर रहेगी, लेकिन भाई ये तो नौ हजार रही, तो आपका ये जो डिफरेंस है ये आपको पुट बायर को देना पड़ेगा। लेकिन ये डिफरेंस कितना है, ये डिफरेंस जीरो है, तो भाई आपको पुट बायर को कुछ नहीं देना पड़ेगा और भाई जो आपको प्रीमियम मिला था वो आपकी जेब में रहेगा। यहाँ पे भी आपको सौ रुपए का प्रॉफिट होगा दोस्तों। और भाई ब्रेक इवन पॉइंट कब आएगा, ब्रेक इवन पॉइंट आ जाएगा एटी नाइन हंड्रेड पे। एटी नाइन हंड्रेड पे क्यों आ जाएगा भाई, आपकी यहाँ पे प्रेडिक्शन गलत हो गई, आपने कहा था नौ हजार से ऊपर रहेगी मार्केट, लेकिन मार्केट नीचे चली गई, तो ये जो डिफरेंस है ये देना पड़ेगा ना आपको उसको, तो ये सौ रुपए आपको देने पड़ेंगे, लेकिन आपको सौ रुपए का प्रीमियम भी मिला था, तो आपका जो नेट प्रॉफिट है वो हो जाएगा जीरो, है ना। एटी नाइन हंड्रेड तक आपका नेट प्रॉफिट जीरो रहेगा और भाई उसके भी नीचे जाती गई मार्केट तो आपका फिर एक्सपोनेंशियल लॉस स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद भाई आपके अनलिमिटेड लॉस की स्टार्टिंग हो जाएगी।
8500 अगर चली जाएगी मार्केट तो आपको ये जो डिफरेंस है 9000 और 8500 का, ये पाँच सौ रुपये आपको देने पड़ेंगे। ये पाँच सौ रुपये देंगे आप तो आपका नेट प्रॉफिट एंड लॉस कितना हो जाएगा भाई? आपका नेट प्रॉफिट एंड लॉस होगा माइनस फोर हंड्रेड, आपको चार सौ रुपये का लॉस होगा, क्योंकि आपने ये जो पाँच सौ रुपये का डिफरेंस दिया ये तो आपने दिया पाँच सौ रुपये का, लेकिन भाई आपको प्रीमियम भी तो मिला था सौ रुपये का, तो इसका मतलब भाई आपके जो लॉस में से ये सौ रुपये घटाने पड़ेंगे। आपने माइनस पाँच सौ दिए लेकिन आपको सौ रुपये का प्रीमियम मिल गया था, तो आपका भाई जो नेट लॉस हो गया वो चार सौ रुपये का हो गया। तो भाई ये होता है पुट का सेलर, उसका भाई लॉस अनलिमिटेड होता है लेकिन प्रॉफिट उसका लिमिटेड होता है। और लिमिटेड कितना होता है भाई? मैक्सिमम उसको जितना प्रीमियम मिला है वही उसका मैक्सिमम प्रॉफिट हो सकता है। तो I hope दोस्तों आपको पुट ऑप्शन भी क्लियर हो गया होगा भाई, और पता चल गया होगा कि पुट बायर और पुट सेलर में क्या-क्या कंडीशन होती हैं, कब किसको कितना प्रॉफिट या लॉस होता है। अगर आपको अभी भी कोई डाउट रह गया है जो कि बहुत ही नेचुरल है होना, तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या फिर लाइव स्ट्रीमिंग में पूछ सकते हैं। जब मैं लाइव आता हूँ, डेली लाइव आता हूँ मैं, तब आप अपने सारे डाउट्स क्लियर करा सकते हैं। और ये वीडियो आपको तभी समझ में आएगी जब आपने कॉल वाली वीडियो अच्छे से देखी होगी। तो अगर आपने नहीं देखी थी तो आप पहले वो देखिए, तो आपको ये वीडियो अच्छे से समझ आएगी। आशा करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thanks for watching guys, I will see you next time.